Subscribe कीजिए the commerce tutor YouTube channel को और बेल आइकन को दबाइए हमारे चैनल से रिलेटेड अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आनंद और आप देख रहे हैं the commerce tutor. आज के इस वीडियो में हम क्लास 11 business studies का जो chapter 3 है Private Public और Global Enterprises, उसमें आगे बढ़ते हुए आज जो टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है changing role of public sector. तो इंडिया में जो है public sector वो एक वाइटल रोल प्ले कर रही है in the economic development of our country, ठीक है। क्योंकि public sector किसकी सेक्टर है? गवर्नमेंट की सेक्टर। गवर्नमेंट अपने बजट के सारे एक्सपेंडिचर्स और भी एक्सपेंडिचर्स जो करती है सोसाइटी के बेनिफिट के लिए, वो public sector के थ्रू होती है, क्योंकि गवर्नमेंट की इन्वेस्टमेंट public sector में होती है, ठीक है। तो हमारी कंट्री की इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए public sector जो है एक वाइटल रोल प्ले करती है, क्योंकि वो इसी सिद्धांत से बनाई गई है। उसका प्रॉफिट मोटिव नहीं होता है, उसका मोटिव होता है देश की तरक्की में योगदान देना और जनता जो है, पब्लिक जो है, उसको गवर्नमेंट की तरफ से जो सुविधाएं मिलनी चाहिए उन सुविधाओं को जनता तक पहुंचाना, यही public sector का जो है मेन ऑब्जेक्टिव होता है। लेकिन इनके इतने बड़े ऑब्जेक्टिव होने के बावजूद भी क्या हो रहा है कि इंडिया में जो public sector है उसमें जो भी एंटरप्राइजेस है वो बहुत सारे प्रॉब्लम से सफ़र कर रही हैं। अब ये प्रॉब्लम्स क्या क्या हैं? सबसे पहली है पुअर प्रोजेक्ट प्लानिंग। तो public sector में क्योंकि बजट से ज़्यादा एक्सपेंडिचर्स जो है वो प्लान किए जाते हैं, बहुत ज़्यादा प्री प्लानिंग नहीं होती है, ठीक है, जैसे कि आपने डिपार्टमेंटल अंडरटेकिंग्स वगैरह में पढ़ा था। तो वहाँ पर क्या होता है कि बहुत अच्छे से फ्यूचर प्लानिंग, प्रोजेक्ट प्लानिंग, जो इसको हम स्ट्रेटेजिक प्लानिंग बोलते हैं, वो अच्छे से नहीं की जा सकती। फिर एक्सेसिव ओवरहेड्स, खर्चे बहुत ज़्यादा होते हैं, करप्शन भी होती है इसमें। ओवर स्टाफिंग, काफ़ी ज़्यादा मैन पावर, ज़रूरत से ज़्यादा लोग इन्होंने ले रखे हैं। अंडर यूटिलाइजेशन ऑफ कैपेसिटी, जितनी इनकी एक्चुअल में वर्किंग कैपेसिटी है उतना ये यूटिलाइज नहीं कर पाते हैं, क्योंकि इनके स्टाफ जो है वो एफिशिएंट नहीं होते। देखो इनएफिशिएंसी यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये सारे कुछ प्रॉब्लम्स हैं जो public sector में वो जितने भी एंटरप्राइजेज हैं वो फेस कर रहे हैं। तो इन सब प्रॉब्लम को ओवरकम करने के लिए और एफिशिएंसी को इम्प्रूव करने के लिए public sector की गवर्नमेंट ने कुछ स्टेप्स लिए। तो क्या स्टेप्स लिए वो हम देखेंगे। उन्हीं स्टेप्स के कारण जो public sector का रोल है वो चेंज हो रहा है, इसलिए changing role of public sector topic का नाम है। अब एक बात नोटिस करने वाली ये है कि public sector enterprises की जो परफॉर्मेंस है वो ज़्यादा रिमार्केबल नहीं है, ठीक है, वो ज़्यादा अच्छी नहीं है, लेकिन फिर भी गवर्नमेंट ऐसा नहीं कर सकती कि पूरे public sector को चलो बंद कर देते हैं, सिर्फ Private sector ही रहेगा, क्योंकि Private sector जो है, ठीक है, ये कॉमन पब्लिक का पैसा इसमें लगा हुआ रहता है और उनका मोटिव सिर्फ प्रॉफिट कमाना होता है, जबकि गवर्नमेंट का जो है उनका सोशल सर्विस होता है मोटिव।
सोशल सर्विस। तो इसीलिए जो गवर्नमेंट जो है वो चाह के भी Public Sector को बंद नहीं कर सकती, क्योंकि उसको अपनी जो पब्लिक है, सोसाइटी को सर्विसेज देनी होती है और उसके लिए Public Sector Enterprises ही यूज़ में लेने पड़ते हैं। और गवर्नमेंट क्या करती है, कुछ सोशल प्रॉब्लम्स को ओवरकम करने के लिए, कैसे सोशल प्रॉब्लम्स, जैसे कि poverty, unemployment, imbalance in regional growth, ये कुछ सोशल प्रॉब्लम्स हैं, इनको ओवरकम करने के लिए भी इसे Public Sector Enterprises की ज़रूरत होती है। इसीलिए गवर्नमेंट चाह के भी इनको बंद नहीं कर सकती, ठीक है। लेकिन गवर्नमेंट क्या कर रही है, धीरे धीरे इनके रोल्स में कुछ बदलाव ला रही है ताकि इनकी एफिशिएंसी को बढ़ाया जा सके। अब वही हमको यहाँ पे देखना है कि क्या रोल में चेंजेस आ रहे हैं। Government policy towards the public sector since 1991, तो 1991 में liberalisation एक्चुअली हुआ था, तो उस समय से गवर्नमेंट ने Public Sector के लिए क्या पॉलिसीज ली हैं वो हम देखेंगे। The government of India has introduced four major reforms in public sector in its new economic policy of 1991। तो ये साल याद रखना, 1991 में एक नई इकोनॉमिक पॉलिसी आई थी गवर्नमेंट की और उसमें चार तरह के मेजर रिफॉर्म्स इसने डिक्लेयर किए थे Public Sector के लिए। यानी कि गवर्नमेंट की जो संस्थाएँ थी, चाहे वो डिपार्टमेंटल अंडरटेकिंग हो या फिर वो पब्लिक अंडरटेकिंग्स हो या गवर्नमेंट कंपनीज हो, उनके रिफॉर्म के लिए उसने एक इकोनॉमिक पॉलिसी लाई। तो इस इकोनॉमिक पॉलिसी के चार मेजर रिफॉर्म्स क्या थे? सबसे पहला जो है वो है restructure and revive potentially viable PSUs. तो जो भी Public Sector के यूनिट्स हैं, पीएसयू यानी कि Public Sector यूनिट्स, तो जो भी Public Sector के यूनिट्स अभी भी पोटेंशियली वायबल हैं, यानी कि लड़खड़ा रहे हैं पर इनको अगर थोड़ा सा Support दिया जाए तो ये फिर से रिवाइव कर सकते हैं, फिर से दौड़ने के काबिल बन सकते हैं, फिर से अच्छे से चलने के काबिल बन सकते हैं, तो उनको रिस्ट्रक्चर करो, ठीक है। ये फर्स्ट मेजर रिफॉर्म था। दूसरा क्या है, close down the PSU which cannot be revived. अब ऐसा कोई Public Sector अंडरटेकिंग है जो लड़खड़ा नहीं रहा है, बस जमीन में गिर के चित हो गया है, उसको अब उठा के उसको ठीक नहीं कर सकते, ठीक है। उसकी कंडीशन इतनी खराब है, वो इतना सिक हो गया है कि वो अब लॉस में ही जाएगा, उसको किसी तरह भी आप प्रॉफिटेबल या उसको सर्विसेबल इंडस्ट्री में नहीं ला सकते, ठीक है। तो उन लोगों को क्या करना है, क्लोज डाउन करना है, ठीक है, बंद कर देना है। इसको जब ठीक नहीं किया जा सकता तो उससे अच्छा चला के कोई फ़ायदा नहीं, इनको बंद कर देते हैं, ये गवर्नमेंट ने डिसाइड किया। थर्ड क्या था, bring down the government equity in all non strategic PSUs to 26% और लोअर इफ नेसेसरी। अब क्या होता है कि गवर्नमेंट कंपनीज जो होती हैं या Public Sector अंडर यूनिट्स में जो गवर्नमेंट कंपनीज होती है उसमें गवर्नमेंट की इक्विटी शेयर होल्डिंग होती है, ठीक है। तो गवर्नमेंट की इक्विटी शेयर होल्डिंग, मान लो ये कंपनी का एक कैपिटल है, ठीक है, इसमें मान लो गवर्नमेंट का, गवर्नमेंट कंपनी होने के लिए क्या रिक्वायरमेंट थी, 51%, यानी कि आधे से ज़्यादा जो है वह गवर्नमेंट की होल्डिंग होनी चाहिए। तो मान लो ये 51% गवर्नमेंट की होल्डिंग इसमें थी या इससे ज़्यादा ही थी।
अब इसमें गवर्नमेंट क्या चाहती है कि ये एक नॉन स्ट्रेटेजिक पीएसयू है। नॉन स्ट्रेटेजिक यानी कि डिफेंस वगैरह से रिलेटेड नहीं है, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। इसमें अगर गवर्नमेंट की इन्वेस्टमेंट ना भी रहे तो गवर्नमेंट को ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, एक ऐसा पीएसयू है ये। तो उस केस में गवर्नमेंट क्या करती है कि इससे अपने पैसे निकालना चालू करती है, यानी कि इसके शेयर्स में जो गवर्नमेंट ने पैसे इन्वेस्ट करके रखे हैं उस इन्वेस्टमेंट को ये कम करना चाहती है। कितने कम? 26% या उससे भी कम, ठीक है, अगर ज़रूरत पड़े तो। तो इससे क्या फ़ायदा होगा? इससे ये होगा कि मान लो ये ये प्राइवेट प्लेयर है, ठीक है, ग्रीन वाला प्राइवेट है और ये रेड वाला गवर्नमेंट है। तो अब क्या होगा, यहाँ पर प्राइवेट प्लेयर्स की थोड़ी सी इन्वॉल्वमेंट बढ़ जाएगी, ठीक है। अगर गवर्नमेंट की इन्वेस्टमेंट कम हो जाएगी तो प्राइवेट की इन्वॉल्वमेंट बढ़ जाएगी। तो मान लो गवर्नमेंट की अब रह गई सिर्फ 26%, ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे मैं बोल रहा हूँ, और प्राइवेट का 74% हो गया। तो अब क्या हुआ कि जैसे ही प्राइवेट पार्टीज का 74% होल्डिंग हो गया तो कंट्रोलिंग पावर ऑफ गवर्नमेंट से किसके पास आ गई? प्राइवेट पार्टीज के पास। तो जैसे ही कंट्रोलिंग पावर प्राइवेट पार्टीज के पास आ जाएगी तो इससे क्या होगा कि ये जो पीएसयूज हैं जो अच्छे से नहीं चल पा रहे थे गवर्नमेंट की स्ट्रिक्ट पॉलिसी के कारण या गवर्नमेंट के स्ट्रिक्ट कंट्रोल के कारण, जब प्राइवेट पार्टीज़ के पास इनका कंट्रोल आ जाएगा तो ऑटोमेटिकली इनकी एफिशिएंसी बढ़ जाएगी। क्योंकि यहाँ पे प्राइवेट पार्टीज़ जो हैं वो जब इनका कंट्रोल ले लेंगे तो वो क्या करेंगे, सबसे पहले देखेंगे कि निकम्मे स्टाफ कौन कौन है, इनको पहले बाहर निकालो, ठीक है। फिर कौन कौन सी चीज़ें इनएफिशिएंट हो गई हैं, इनको रैपिडली चेंज करो। देखिएगा आप कभी भी किसी प्राइवेट कंपनी में चेंजेस बहुत फास्ट होती हैं, जबकि गवर्नमेंट कंपनीज में चेंजेस उतना फास्ट नहीं हो सकती, क्योंकि गवर्नमेंट की स्ट्रिक्ट और रिजिड पॉलिसीज़ होती हैं, जबकि प्राइवेट कंपनी में डिसीजन मेकिंग फास्ट और फ्लेक्सिबल होता है। तो अगर गवर्नमेंट अपना इक्विटी यानी कि अपनी इक्विटी शेयर होल्डिंग को पीएसयूज में कम कर लेती है 26% या उससे भी कम, तो प्राइवेट प्लेयर्स की पार्टिसिपेशन बढ़ जाती है, मैनेजमेंट में उनका कंट्रोल आ जाता है, और उनका कंट्रोल आने के कारण वो पीएसयूज जो है वो फिर से अपने पैरों पर खड़े हो पाते हैं, ठीक है। ये थर्ड मेथड था, ये जो मेजर रिफॉर्म्स था उसमें। और फोर्थ है fully protect the interest of the workers. तो अब ये पॉइंट कहाँ से आया? मान लो कि किसी पीएसयू को क्लोज करना है, ठीक है, या उसको रिस्ट्रक्चर करने के लिए कुछ लोगों को निकालना पड़ेगा नौकरी से, ठीक है। तो उस केस में क्या होगा कि कुछ लोग जो है वर्कर्स, उनकी नौकरियां जाएंगी, तो इनके इंटरेस्ट को भी प्रोटेक्ट करना है, ठीक है। ऐसा नहीं कि ठीक बंद कर दिया है ये लोग भाड़ में जाए तो जाए, ऐसा नहीं। गवर्नमेंट की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि जो लोगों को हम काम से निकाल रहे हैं उनके प्रति हमारा एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उनको सेट करना पड़ेगा, उनको कुछ कंपेंसेशन देना पड़ेगा। तो उस केस में भी गवर्नमेंट कुछ पॉलिसियां ऐसी बनाई थी कि जो लोग काम से निकल रहे हैं उनको एक ज़ोर का धक्का ना लगे, उनको, उनकी भी जो है इंटरेस्ट जो है वो प्रोटेक्ट हो सके। ये चीज़ें हम थोड़ी देर बाद डिस्कस करेंगे। ये रिफॉर्म्स करने के लिए जो स्टेप्स लिए थे गवर्नमेंट ने वो यहाँ पे दिए हुए हैं। तो सबसे पहला स्टेप जो है वो है reduction in the number of industries reserved for public sector from 17 to 8 and then to 3। तो क्या हुआ था, पहले क्या थी, जैसा कि मैंने पहले भी आपके साथ डिस्कस किया है कि 1991 से पहले जो था मैक्सिमम जो इंडस्ट्रीज़ हैं, जो स्ट्रेटेजिक इंडस्ट्रीज़ हैं, जैसे कि मान लो टेलीकॉम है, ठीक है, जो फ़ोन्स वगैरह, डेटा वगैरह का, इंटरनेट वगैरह का इंडस्ट्री था, उसके बाद इंश्योरेंस बोल लो, ओके, और भी है, और भी काफ़ी सारी इंडस्ट्रीज़ हैं, तो ये सारे पूरे गवर्नमेंट के कंट्रोल में थी, ठीक है। सिर्फ गवर्नमेंट की कंपनीज और ऑर्गेनाइजेशंस ही थे जो इन इंडस्ट्रीज़ में बिजनेस कर सकते थे, प्राइवेट प्लेयर्स को इनमें घुसने की आज़ादी नहीं थी, ओके। तो 1991 से पहले, एक्चुअली 1956 से पहले 17 इंडस्ट्रीज़ जो थी वो पूरे पूरे गवर्नमेंट के कंट्रोल में थी, सिर्फ गवर्नमेंट ही इन 17 इंडस्ट्रीज़ में बिजनेस कर सकती थी, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, 1991 में जो इंडस्ट्रियल पॉलिसी आई तो उसमें क्या किया गया, इन 17 इंडस्ट्रीज जो गवर्नमेंट के लिए रिजर्व थी इनमें कुछ रिलैक्सेशन दी गई और सिर्फ 8 ही ऐसे इंडस्ट्रीज रह गए जिसमें गवर्नमेंट ही अकेले बिजनेस कर सकती थी और प्राइवेट प्लेयर्स नहीं कर सकते थे। यानी कि 17 पहले ऐसी इंडस्ट्रीज थी, ऐसे एरियाज ऑफ बिजनेस थे जहां पे सिर्फ गवर्नमेंट की कंपनीज ही बिजनेस कर पाएंगी या गवर्नमेंट के डिपार्टमेंटल अंडरटेकिंग्स, पब्लिक अंडरटेकिंग्स ही बिजनेस कर पाएंगे, प्राइवेट प्लेयर्स को एंट्री अलाउड नहीं थी। उसके बाद 1991 में क्या हुआ, ये 17 से घट के 8 हो गया और 2001 में फाइनली क्या हुआ, 3 ही सिर्फ ऐसी इंडस्ट्रीज रह गई जो कि है एटॉमिक एनर्जी, आर्म्स और रेल ट्रांसपोर्ट, ठीक है। ये 3 ऐसी इंडस्ट्रीज रह गई जिसमें अभी सिर्फ गवर्नमेंट को ही हक है बिजनेस करने का, प्राइवेट प्लेयर्स को एंट्री नहीं दी गई है। बाकी 2001 के बाद हर प्राइवेट प्लेयर को बाकी सारे इंडस्ट्रीज में, आप देख लो टेलीकॉम में भी काफ़ी सारे प्राइवेट प्लेयर्स आ गए, इंश्योरेंस में आ गए, इलेक्ट्रिसिटी में आ गए, ठीक है। पहले इलेक्ट्रिसिटी सिर्फ गवर्नमेंट की जो संस्थाएं हैं वही बिजली देती थी, अब कभी प्राइवेट कंपनीज भी आ गई हैं इलेक्ट्रिसिटी में। तो सारे इंडस्ट्रीज़ की privatisation कर दी गई, प्राइवेट प्लेयर्स को लाइसेंस दिया गया कि तुम ये हमारे ये जो इंडस्ट्रीज़ हैं इनमें तुम भी बिजनेस करो, टेलीकॉम में भी करो, इंश्योरेंस में भी करो, ठीक है। और सिर्फ ये 3 इंडस्ट्रीज़ जो हैं ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। 2001 के बाद से अब सिर्फ यही 3 इंडस्ट्रीज़ हैं, एटॉमिक एनर्जी, आर्म्स और रेलवेज़। आप देखिएगा रेलवेज़ अभी भी गवर्नमेंट के कंट्रोल में है, कोई प्राइवेट पार्टी की ट्रेन्स इंडिया में नहीं चलती हैं। आर्म्स यानी कि, आर्म्स यानी कि हाथ नहीं हमारे, आर्म्स यानी कि बंदूकें, तोप, गोलियां, ये सब जो चीज़ है, आर्म्स एंड एम्यूनिशन जो है, ठीक है, हथियार वगैरह, वो अभी सिर्फ गवर्नमेंट ही बना सकती है, गवर्नमेंट में उसमें डील कर सकती है, प्राइवेट पार्टीज़ को इसमें एंट्री नहीं दी गई है। और एटॉमिक एनर्जी यानी कि एटॉमिक एनर्जी का जो रिसर्च वगैरह हो रहा है उसमें भी अभी सिर्फ गवर्नमेंट ही पार्टिसिपेट कर रही है, प्राइवेट प्लेयर्स को इसमें एंट्री नहीं दी गई है। तो ये तीनों रेस्ट्रिक्टेड हैं, बाकी सारे इंडस्ट्रीज़ को प्राइवेट प्लेयर्स के लिए खोल दिया गया है। तो गवर्नमेंट ने यहाँ पे बहुत ज़्यादा रिलैक्सेशन दिखाई है। 1956 में जहाँ 17 इंडस्ट्रीज़ गवर्नमेंट के कंट्रोल में थी, वो 2001 के बाद में आके सिर्फ तीन इंडस्ट्रीज़ रह गई, और वो भी वो तीन जो बहुत ज़्यादा स्ट्रैटेजिकली इंपॉर्टेंट है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया चाह के भी इनको प्राइवेट प्लेयर्स के हाथ में नहीं छोड़ सकती। तो ऐसा गवर्नमेंट ने क्यों किया? क्योंकि प्राइवेट प्लेयर्स जब बाकी इंडस्ट्रीज़ में आ जाएंगे, जैसे कि टेलीकॉम, इंश्योरेंस वगैरह, तो उनकी एफिशिएंसी बढ़ जाएगी, कॉस्ट कम हो जाएगी, पब्लिक को कम कॉस्ट देना पड़ेगा। ठीक है, आप देख सकते हैं टेलीकॉम इंडस्ट्री में जब से जियो, एयरटेल, वोडाफोन वगैरह की वार शुरू हुई है, तब से फ़ोन का खर्चा जो है वो बहुत कम हो गया है। ठीक है, इंश्योरेंस वगैरह भी अभी काफ़ी चीप रेट्स में मिल जाते हैं। तो ये सब चीज़ें और एफिशिएंसी भी काफ़ी ज़्यादा है, सर्विसेज भी आपको अच्छी मिल रही हैं। तो इन सब चीज़ों के लिए गवर्नमेंट ने क्या किया, जो Public Sector के लिए इंडस्ट्रीज़ रिजर्व थी उनको ओपन कर दिया Private Sector के लिए भी। अब सेकंड है disinvestment of shares of a select set of public sector enterprises. अब डिसइन्वेस्टमेंट मतलब शेयर्स बेचना। तो disinvestment refers to sale of equity shares of public sector units to private sector and public. तो गवर्नमेंट क्या कर रही है, जैसे कि मैंने पहले डिस्कस किया कि कुछ Public Sector Enterprises में वो प्लान करके अपने शेयर्स जो है वो बेच दे रही है। किसको बेच रही है? Private Sector को बेच रही है, यानी कि Private Sector में जो कंपनियां हैं वो उन शेयर्स को खरीद ले रही है या कॉमन पब्लिक खरीद रही है। तो गवर्नमेंट ने ऐसा क्यों डिसाइड किया? गवर्नमेंट चाहती थी कि Private Sector जो है वो ज़्यादा पार्टिसिपेट करें पीएसयूज में, क्योंकि अगर प्राइवेट प्लेयर्स की एंगेजमेंट ज़्यादा होगी, उनकी शेयर होल्डिंग ज़्यादा होगी, तो कंट्रोलिंग पावर भी Private Sector के हाथ में रहेगा, जिसके कारण ये जो यूनिट्स थे जो अच्छे से नहीं चल पा रहे थे उनकी एफिशिएंसी जो है वो बढ़ जाएगी। ओके, तो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव्स क्या थे privatisation करने के? सबसे पहला ऑब्जेक्टिव था releasing the large amount of public funds blocked in this units and utilising them for other social priority projects such as education, health. तो क्या हो रहा था, या ये पॉइंट बहुत ज़रूरी है, थोड़ा ध्यान से समझना। मान लो कि ये एक गवर्नमेंट कंपनी है, ठीक है, इसमें 51% शेयर जो थे वो गवर्नमेंट के पास थे, ठीक है। तो 51% शेयर गवर्नमेंट के पास थे, यानी कि गवर्नमेंट का पैसा इसमें ब्लॉक था इसके शेयर कैपिटल में, गवर्नमेंट ने पैसे से इसमें इसके शेयर कैपिटल में इन्वेस्ट किया था। अब गवर्नमेंट अगर इन शेयर्स की डिसइन्वेस्टमेंट कर देगी, यानी कि इन शेयर्स को अगर प्राइवेट पार्टीज को बेच देगी, मान लो गवर्नमेंट चाहती है कि मेरी नई शेयर होल्डिंग सिर्फ 20% रह जाए, ठीक है, यहाँ तक ले आऊँगा मैं अपनी शेयर होल्डिंग 20% तक, तो क्या होगा कि 31% जो शेयर होल्डिंग थी गवर्नमेंट प्राइवेट सेक्टर्स को बेच देगी, ठीक है। इससे क्या होगा, गवर्नमेंट का जो पैसा यहाँ पे फंसा हुआ था, जैसे ही ये शेयर्स बिक जाएंगे वो पैसा रिटर्न गवर्नमेंट के पास, ये कैश जो है, ये जो ब्लॉक था इसके कैपिटल में, ये फिर गवर्नमेंट के पास आ जाएगा कैश। और इस कैश को या इस फंड को गवर्नमेंट क्या कर सकेगी, ज़्यादा सोशल प्रायोरिटी प्रोजेक्ट्स जो हैं जैसे कि एजुकेशन, हेल्थ, उसमें इन्वेस्ट कर सकेगी पब्लिक की बेनिफिट के लिए, ठीक है।
तो ये है एक ऑब्जेक्टिव privatisation का कि हमारे गवर्नमेंट के पास जो पब्लिक फंड्स हैं, जो ब्लॉक्ड हैं इन गवर्नमेंट कंपनीज या पब्लिक अंडरटेकिंग्स में, उन फंड्स को वहाँ से निकालना, यानी कि शेयर्स गवर्नमेंट बेच के पैसे निकाल लेगी वहाँ से और उनको सोशल प्रायोरिटी प्रोजेक्ट्स, जो लोगों के लिए जो इम्पोर्टेंट ज़्यादा प्रोजेक्ट्स हैं, जैसे कि एजुकेशन से रिलेटेड प्रोजेक्ट्स, हेल्थ से रिलेटेड प्रोजेक्ट्स, उनमें वो पैसे इन्वेस्ट करना। उसके बाद reducing debt and interest burden. अब आपको पता है कि सरकारें जो हैं वो वर्ल्ड बैंक से या इधर उधर से काफ़ी सारा पैसा जो है वो लोन पे लेके चलती हैं, जिनके कारण उनको काफ़ी सारा ब्याज भी भरना पड़ता है। तो अगर गवर्नमेंट यहाँ से जो अपना फंड जो है इसको थोड़ा सा खाली करा लेगी डिसइन्वेस्टमेंट के द्वारा, शेयर्स बेच के कुछ फंड्स अगर निकाल सकेगी कैश, तो इससे वो अपना डेट जो है वो रिपे कर पाएगी और इंटरेस्ट का बोझ भी जो है गवर्नमेंट पे वो कम हो जाएगा। Okay, transferring the risk from public sector to private sector. क्या होता है कि जैसे एक कंपनी में जब आपके ज़्यादा शेयर्स होते हैं तो उस कंपनी से रिलेटेड सारा रिस्क भी आपके ऊपर होता है। अब ये कंपनी, ये एक गवर्नमेंट कंपनी थी, इसमें गवर्नमेंट के 51% होल्डिंग थी, तो अगर लॉस होती है तो 51% रिस्क जो लॉस का है वो भी गवर्नमेंट के ऊपर ही था, क्योंकि गवर्नमेंट 51% शेयर का मालिक है। अगर गवर्नमेंट 51% से नीचे चली जाती है 20% इन्वेस्टमेंट पे, अपने पैसे यहाँ से निकाल लेती है, तो गवर्नमेंट का क्या होगा? गवर्नमेंट का रिस्क भी कम हो जाएगा। कैसे रिस्क कम हो जाएगा? क्योंकि पहले 51% शेयर होल्डिंग गवर्नमेंट की थी, तो रिस्क अगर होता, कोई लॉस अगर होता तो उसका 51% शेयर गवर्नमेंट को उठाना पड़ता। लेकिन अगर वो शेयर्स बेच के 20% होल्डिंग पे आ जाए, तो अब अगर कोई लॉस होगा तो गवर्नमेंट को कितना हिस्सा उसका सहना होगा? 20% ही सहना होगा। तो ये रिस्क जो है वो गवर्नमेंट के कंधे से हट जा रहा है और किस पे ट्रांसफर हो रहा है? जो लोग ये शेयर खरीद रहे हैं, तो ये शेयर कौन खरीद रहे हैं? प्राइवेट पार्टीज जो हैं वो शेयर खरीद रही हैं, ठीक है, उनका पार्टिसिपेशन अब ज़्यादा हो रहा है, तो रिस्क भी जो है वो क्या हो रहा है, गवर्नमेंट से प्राइवेट पार्टीज में ट्रांसफर हो रहा है। जैसे ये शेयर्स गवर्नमेंट प्राइवेट पार्टीज को बेच रही है तो शेयर्स ट्रांसफर हो जा रहे हैं। इन शेयर्स की ट्रांसफर के साथ इस बिजनेस में जो रिस्क इन्वॉल्व है वो भी गवर्नमेंट से प्राइवेट पार्टीज को ट्रांसफर हो जा रहा है, यानी कि Public Sector से Private Sector में जो है रिस्क ट्रांसफर हो रहा है। तो यही यहाँ पे लिखा हुआ है। फोर्थ पॉइंट है रिड्यूसिंग गवर्नमेंट कंट्रोल। ऑब्वियस सी बात है, अगर आप डिसइन्वेस्टमेंट करेंगे तो आपका कंट्रोलिंग पावर जो है चला जाएगा, वो प्राइवेट पार्टीज के हाथ में चला जाएगा, ठीक है। और डिस्करेजिंग गवर्नमेंट मोनोपोली, तो पहले गवर्नमेंट की क्या थी, मोनोपोली थी। जैसे कि टेलीकॉम इंडस्ट्री का एग्जांपल मैं ले लूँ, यहाँ पे सिर्फ बीएसएनएल थी और कोई कंपनी नहीं थी टेलीकॉम इंडस्ट्री में। तो धीरे धीरे क्या हुआ कि जो और भी नई नई जो लाइसेंस दिए गए नए पार्टीज़ को, रिलायंस आ गई, ठीक है, एयरटेल, वोडाफोन, सब सारी कंपनीज आ गई टेलीकॉम इंडस्ट्री में। तो गवर्नमेंट की जो मोनोपोली बिजनेस थी वो खत्म हो गई। तो गवर्नमेंट चाहती है कि मोनोपोली बिजनेस को डिस्करेज किया जाए। तो ये डिसइन्वेस्टमेंट से रिलेटेड डिस्कशन थी। अब थर्ड पॉइंट देखेंगे। थर्ड पॉइंट है policy regarding sick units to be the same as that of the private sector.
तो all the loss making public sector enterprises were handed over to the BIFR. तो BIFR क्या है? Board of industrial and financial reconstruction, ठीक है। ये एक बॉडी थी जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सेटअप की थी ताकि जो बहुत सिक यूनिट्स हो गए हैं, ठीक है, जो अब बिल्कुल डूबने वाले हैं बिजनेस में, उनको फिर से रिकंस्ट्रक्ट किया जाए, उनको फिर से तैयार किया जा सके। तो जितने सारे loss making private sector enterprises थे या पीएसयूज थे, उनको BFR को हैंड हैंड ओवर कर दिया गया, ठीक है। BIFR ने उसका जो दायित्व है अपने कंधों पे ले लिया और उन्होंने एनालाइज किया कि जो सबसे सिक यूनिट्स हैं, बहुत ज़्यादा बीमार हैं, इनको अब रिवाइव नहीं किया जा सकता, उनको वाइंड अप कर देंगे। वाइंड अप यानी कि उनको अब ख़त्म कर देंगे। और जिनको रिवाइव किया जा सकता है, ठीक है, जहाँ पे स्कोप है कि उनको हेल्दी यूनिट्स में कन्वर्ट किया जा सकता है, उनको रिहेबिलेट करेंगे, यानी कि उनको फिर से खड़ा करने की कोशिश करेंगे। तो उस समय क्या हुआ था, इस समय जब BIFR का सेटअप हुआ था तो ऑब्वियस सी बात है जो लोग इन कंपनीज में काम करते थे Private Sector Enterprises में, वो वर्कर्स बहुत ज़्यादा ऑपोजिशन शो कर रहे थे, हड़ताल कर रहे थे, क्योंकि उनको पता था कि ये कंपनियां लॉस में भी चल रही हैं तो क्या हुआ, हमें सैलरीज तो दे रही हैं, और अगर ये बंद हो जाएंगी तो हमें सैलरी कहाँ से मिलेगी, फिर तो हम बेरोज़गार हो जाएंगे। तो इसलिए जो वर्कर्स थे और जो एम्प्लॉयज़ थे उन्होंने काफ़ी हड़ताल वगैरह किया, बहुत ज़्यादा अपोजिशन दिखाई। तो गवर्नमेंट ने इसके जवाब में क्या किया, उसने एक national renewal fund सेटअप किया, ठीक है, NRF, national renewal fund setup किया। और इस फंड से उसने जो वर्कर्स की नौकरियां चली गई थी उनको कॉम्पेंसेट और रिहेबिलिटेट करने का जो है जिम्मा उठाया, ठीक है। बहुत लोगों को उसने वॉलेंटरी रिटायरमेंट स्कीम्स प्रोवाइड किए गवर्नमेंट ने, ठीक है, कि वीआरएस ले लो तुमको कॉम्पेंसेशन देंगे वगैरह वगैरह, नए नए स्कीम लाकर इस एनआरएफ फंड के अंदर जो वर्कर्स जिनकी नौकरियां वगैरह जा रही थी उनको फिर से रिहेबिलिटेट किया। तो कुछ एंटरप्राइजेस ऐसे थे कि जो बहुत ज़्यादा बीमार हो चुके थे और गवर्नमेंट की और पोजीशन नहीं थी कि इनको और ज़्यादा घसीटे, उनको बंद कर देना ही गवर्नमेंट के लिए अच्छा डिसीजन था। तो गवर्नमेंट को ना चाहते हुए भी उनको बंद करना पड़ा और उनके वर्कर्स की सेफ्टी के लिए एनआरएफ बनाया, national renewal fund, जिसके अंतर्गत वर्कर्स को काफ़ी सारे सोशल सिक्योरिटी वाले स्कीम्स के अंदर पैसे वगैरह या नई नौकरियां प्रोवाइड की गई। मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग। अब ये मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग क्या है? एमओयू डिज़ाइन किया गया। अब आपको पता होगा मैंने Public Sector Enterprises यानी कि गवर्नमेंट सेक्टर के बारे में जब पढ़ा रहा था मैं, तो मैंने डिस्कस किया था कि इसमें मिनिस्ट्री वगैरह मंत्रियों का बहुत ज़्यादा कंट्रोल और इंटरफेरेंस था, जिसके कारण इन ऑर्गेनाइजेशंस की इंडिपेंडेंस उतनी ज़्यादा या फ्लेक्सिबिलिटी उतनी ज़्यादा थी नहीं, मंत्री के इशारों में इनको नाचना पड़ता था, ठीक है। और काफ़ी सारा पेपर वर्क, बहुत सारे फॉर्मेलिटीज़, क्योंकि गवर्नमेंट की संस्थाएं थी, तो गवर्नमेंट ने सोचा कि एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग बनाते हैं इनके साथ, और उसके अंतर्गत हम ऐसा करेंगे कि Private Sector को थोड़ी सी ज़्यादा फ्रीडम दे देंगे, ठीक है, ऑटोनॉमी प्रदान कर देंगे कि चलो तुम अपना काम खुद से करो, हम लोग दखल नहीं देने वाले तुम्हारे काम में, लेकिन तुमको ये फ्रीडम हम तब देंगे जब तुम हमें टारगेट्स अचीव करके दिखाओगे।
तो गवर्नमेंट यहाँ पर एक गिव एंड टेक कर रही है, एक अंडरस्टैंडिंग, एक समझौता कर रही है। मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग यानी कि एक समझौता कर रही है Public Sector Enterprises के साथ कि वैसे तो तुम हमारे कंट्रोल में हो Public Sector एंटरप्राइज, लेकिन हमारे बहुत ज़्यादा कंट्रोल होने के कारण हम जानते हैं कि तुम ठीक से काम नहीं कर पा रहे हो, तो चलो हम तुमको फ्रीडम देते हैं, ठीक है, तुमको हम आज़ादी देते हैं कि तुम अपने हिसाब से काम करो। यानी कि ये जो Public Sector के जो यूनिट्स थे इनकी मैनेजमेंट को आज़ादी दी गई कि ये अपने हिसाब से काम करेंगे, पर इसके बदले में उनको कुछ स्पेसिफिक टारगेट्स भी दिए गए और इन टारगेट्स को अचीव करने का लक्ष्य भी दिया गया, ठीक है। अगर ये टारगेट्स को अचीव नहीं कर पाते तो इनको फिर उसकी जवाबदेही भी करनी पड़ती थी, उसके लिए कुछ पेनलाइज भी किया जाता था। तो इस मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग के द्वारा अननेसेसरी इंटरफेरेंस जो थे मिनिस्टर्स के उनको रिड्यूस किया गया और मोर ऑटोनॉमी ग्रांट की गई, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा फ्रीडम दिया गया, लेकिन उनको अकाउंटेबल भी बनाया गया फॉर स्पेसिफिक रिजल्ट्स, यानी कि उनको टारगेट सेट करके दिए गए कि तुमको इतना कुछ अचीव करना पड़ेगा इस टाइम फ्रेम में वगैरह वगैरह। तो उनको टारगेट सेट कर दिए गए और उनको बोला गया कि तुम इन टारगेट्स को अचीव करने के लिए अकाउंटेबल रहोगे, यानी कि उन पे जो है दायित्व जो है वो दे दिया गया। अब देखिए यहाँ पे कुछ डिफरेंसेस दिए हुए हैं Private Sector और Public Sector के बीच में, तो जल्दी जल्दी मैंने तो वैसे सारा कुछ कवर कर ही दिया है, पर जल्दी जल्दी एक बार इसको पढ़ लेंगे, ठीक है। तो पॉइंट ऑफ डिफरेंस है formation. The formation of private sector enterprises involves a long process. तो Private Sector में जो है लॉन्ग प्रोसेस होता है। Public sector enterprises can be formed in short time just by government decision. तो गवर्नमेंट अगर चाहे तो डिसाइड करके Public Sector एंटरप्राइज फॉर्म कर सकती है, पर Private वाले में थोड़ा लॉन्ग प्रोसेस होता है। Second objective, the private sector enterprises work with the main objective of earning profit. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो प्रॉफिट जो है ये Private Sector का मेन ड्राइविंग फोर्स है, लेकिन Public Sector जो है गवर्नमेंट की सेक्टर है उसका प्रॉफिट नहीं, उसका सर्विस मोटिव है, ठीक है। अपने पब्लिक को जो गवर्नमेंट जिस पब्लिक के लिए चुनी जाती है, जो पब्लिक सरकार को चुनती है, उनको सर्विस प्रोवाइड करना, उनकी सिक्योरिटी प्रोवाइड करना, उसका मेन मोटिव यही होता है Public Sector Enterprises का। थर्ड क्या है, management. Private sector enterprises are managed and controlled by the board of directors who are professionals and experts. तो Private Sector Enterprises में कौन कंट्रोल करता है? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, ये लोग प्रोफेशनल एक्सपर्ट्स होते हैं, ठीक है। Public Sector Enterprises में भी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होते हैं, लेकिन ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स क्या होते हैं? रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ द गवर्नमेंट होते हैं। गवर्नमेंट इनको चुनती है, ये गवर्नमेंट के कहने पे यहाँ पे मैनेजमेंट के लिए आते हैं। चौथा क्या है? Capital. Private sector enterprises maximum capital is contributed by owners और इन्वेस्टर्स। तो Private Sector में पैसा कौन लगाता है? पब्लिक लगाती है, इन्वेस्टर्स लगाते हैं। और Public Sector में कौन लगाता है? गवर्नमेंट लगाती है पैसा, ठीक है। Freedom of operation, private sector को पता है आपको कि ज़्यादा फ्रीडम है क्योंकि ये गवर्नमेंट के हार्श और रिजिड रूल्स के अंडर गवर्न नहीं होती है।
लेकिन Public Sector के केस में क्योंकि इसमें गवर्नमेंट का पब्लिक का पैसा लगा रहता है, इनकी अकाउंटेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए फ्रीडम कम होता है, ठीक है। डिसीजन मेकिंग वगैरह जो है वो बहुत स्लो होता है, पॉलिटिकल इंटरफेरेंस भी बहुत ज़्यादा होता है। उसके बाद अकाउंटेबिलिटी, Private Sector Enterprises जो हैं वो directly accountable to general public नहीं होते, बस अपने शेयर होल्डर्स को अकाउंटेबल होते हैं, ठीक है। लेकिन पब्लिक एट लार्ज जो है पूरी जनता को ही अकाउंटेबल नहीं होते, पर Public Sector जो एंटरप्राइजेस होते हैं उनकी जनरल पब्लिक के प्रति अकाउंटेबिलिटी होती है और इनकी परफॉर्मेंस जो है उनकी डिस्कशन पार्लियामेंट में होती है, यानी कि मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट जो एमपीज होते हैं वो ये Public Sector Enterprises की जो परफॉर्मेंस की डिस्कशन को पार्लियामेंट में लेके जाते हैं, वहाँ पे बहस भी होती है। Employees, the private sector enterprises recruit and select their own employees and they have their own rules regarding remuneration etcetera. तो Private Sector जो है वो खुद अपने एम्प्लॉयज़ को रिक्रूट और सेलेक्ट करते हैं, ठीक है, और उनके रेमुनरेशन यानी कि सैलरी वगैरह के रूल्स जो हैं वो खुद बनाते हैं, उसमें गवर्नमेंट की कोई इंटरफेरेंस नहीं होती है। और Public Sector जो है उसके एम्प्लॉयज़ जनरली क्या होते हैं, सिविल सर्वेंट्स होते हैं, गवर्नमेंट सर्वेंट्स होते हैं, और गवर्नमेंट के जो नियम होते हैं ये क्या कहते हैं उनको, एम्प्लॉयज़ को रिक्रूट करने के और रेमुनरेशन के, वो इनके ऊपर अप्लाई होते हैं। Okay, performance evaluation, the performance of private sector enterprises is judged on the basis of economic gains. Economic gains यानी कि प्रॉफिट। तो Private Sector की परफॉर्मेंस को कैसे जज किया जाता है कि उसने कितना इकोनॉमिक गेन पाया, यानी कि उसने कितना प्रॉफिट कमाया। लेकिन Public Sector Enterprises की सिर्फ प्रॉफिट ही मोटिव नहीं होती, बहुत सारे नॉन इकोनॉमिक इश्यूज भी होते हैं, जैसे कि सोसाइटी की कितनी उन्नति हुई, ठीक है, एडुकेशन कितने बच्चों को मिला, कितने लोग ज़्यादा साक्षर हुए, जो लोग पहले इलिटरेट थे वो लिटरेट कितने हुए, ठीक है, ये सब नॉन इकोनॉमिक इश्यूज भी होती हैं, सिर्फ प्रॉफिट से इसकी परफॉर्मेंस को मेजर नहीं किया जा सकता। तो ये एक बेसिक डिफरेंस था और changing role of public sector जो है हमने इस वीडियो में डिस्कस किया। आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर कर दीजिए। चैनल को Subscribe नहीं किया है तो वो भी कर लीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।